तो दिलिप पंडे का वहाँ कहना कि आरोप तो हमने बहुत कुछ लगा है बीजेपी पर लेकिन दिल्ली पुलिस पर नहीं जाएंगे यह पहले मुख्य मंत्री होंगे दिली के जो कि तिहाड में होंगे और मुख्य मंत्री रहते हुए तिहाड में कुछ शर्म होते हैं इनको तुर्ण तसीफ़ा देना चाहिए जो मूल बात आज एडी के सोर्सी से जो निकल कर आई और जो रिपोर्ट की जारी हुए कि अर्वि रैकेट है बड़ा रैकेट है इसमें अतीशी और सारत भार्दवाज भी इन्वार्ड है शराब घोटाले में दिल्ली को लूटने वाले दिल्ली को ठगने वाले अर्विंद केजडिवाल अब कट्टर इमानदारी का दावा पेश नहीं कर सकते हमारा ये पहले दिन से मानन अ अधा कि शराम निती में दिल्ली के युवाओं को नशे में धकलने का काम किया गया है और आज बार बार ये बास सच हुई कि जब मानिन नयाले ने इस प्रश किया कि आपको नियाय खिरासत में जाना ही होगा क्योंकि शराम निती में घोटालत तो हुआ है मुझे उमीद है कि दिल्ली की जनता अब इन नई करदारों को भी देखी कि जिन्होंने दिल्ली को लूटने का काम किया अनन्तिवारी और दिपक बिश्टिस्वक्त हमारे साथ है अनन्तिवारी एक बात बताईए इडी का ये कहना है कि अर्विंद केजरिवाल ने आतिशी और सौरभ भरतवाज का नाम लिया तब तक क्या आतिशी और सौरभ भरतवाज इडी के रेडार पे थे अब अर्विंद केजरिवाल ने इनका नाम लिया क्यों है देखिये आनंद मेरे पास वो याची का आई है जो केजरिवाल को नाईग हरासमन भेजने के लिए एडी ने कोट को दी है उसमें कुछ महत्पुन बाते रखी गई है जैसा कि दीपक भी जिसका जिक्र कर रहे थे एडी ने केजरिवाल को जेल भेजने के रिमान नोट में लि प्यान भी जो है अर्वीन केजरिवाल को दिखाये गया और विजे नायर को लेकर अर्वीन केजरिवाल ने इडी को कहा कि वो आतिसी और सोरफ भराद्वाज को रिपोर्ट करते थे उनसे विजे नायर का इंट्रेक्शन बहुत कम हुआ है ये दूसरी मेरपुन बात लिख कि केम्प आफिस में कौन काम करता इसका डारेट जानकारी अर्वीन केजरिवाल ने नहीं दी विजे नायर आप पार्टी का कोई मामूली वोलिंट्रियर नहीं है बलकि पूरी मीडिया कम्यूकरिशन सेल को हेड कर रहा था इसके लावा ये भी लिखा गया है कि केजरिवा इसमें और भी बाते सामने निकली हैं इसमें ये भी निकला है कि अर्विंद केजरिवाल ने गलत साक्ष दिये अर्विंद केजरिवाल ने आब आदी पार्टी के अन्य मेंबर्स के बारे में गलत साक्ष दिये जब उन्होंने कहा कि ये देखिए ये आपके बयान है और य उन्हें कहा कि यह counter, यह confused हैं, फिर उन्होंने एंडी गुपता उनको भी confused कह दिया, एंडी गुपता उनके पोलिटिकल अफेर्स कमिटी के मेंबर है, आम आदमी पार्टी के active मेंबर हैं, और कहा कि उनको पार्टी फंक्शनिंग के बारे में सब पता है, लेकिन जब उनसे कह कि एंडी गुपता जाहां ही कह रहे हैं कि नैचनल कंफीनर ही सारे डिसिजन लेते हैं, सारे फैसले आमादमी पार्टी के नैचनल कंवीनर ही लेते हैं, तब अर्विन केजरिवार ने कहा कि वो confused आदमी है, आमादमी पार्टी का नैचनल ट्रेजरर कंफी unbelievably है, ये भी उन् ने लिया है और उसके अलावा वो मुझे रिपोर्ट नहीं करता था बलकि वो सीधा अतीशी ओस और भारदवाज को रिपोर्ट करते था उनका इंट्रेक्शन उससे कम था क्योंकि जाहिर से बात है वो सीम थे और यहां पर चीज़ें उन्होंने बताई हैं लेकिन जिस तरह से दो नाम आ कोपी लिखी गई थी उसके रावा पूरा जिक्र किया गया है कि क्या क्या इस पूरे रिमांट के दौरान हुआ था तो आब यह देख लिजिए आनंद की दो नए नाम जिनका नाम यहां बाद जिक्र है तो उनसे अब पूसाज के लिए एडिया आगे जा सकती है समन उनको हो सकता है क्योंकि दिली श्राब आपकरी नीती जो थी उसमें जो घोटाला हुआ था उस पूरे मामले में यह नए नाम भी यहां पर पूसाज के लिए नाम लिए अर्विन केजरिवाल ने लिए एंडी गुपता के बारे में भी घुमा फिराकर बात कई और एडिका ये कह भारदवाज का नाम लिया केजरिवाल ने विजय नायर का नाम आतिशी और सौरफ भारदवाज से जोड़ा केजरिवाल ने कहा कि विजय नायर मुझे नहीं आतिशी और सौरफ भारदवाज को रिपोर्ट करते थे यह बहुत बड़ा दावा उन्होंने कर डाला है जिसकी होती थी लेकिन इसके विपरीत का साक्ष्य एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट यानि इडी के पास है जहां एक फेस्टाइम पर चैट करते हुए और कई सारे अप्रूवर्स के बयान ये कहे गए हैं कि विजय नायर ही इंटर्मीडियरी बिचौलिया था बीच का आदमी वही था उनकी पूरी मीडिया और कम्मिनिकेशन को वही हैंडल करता था और जब ये सारी घटना घटी तब तो सौरव भारत द्वाज पे एक MLA और स्पोक्सपर्सन हुआ करते थे इसे 15 अप्रेल तक उन्हें जुडिशल कस्टिडी में भीजा है क्योंकि जुडिशल कस्टिडी 14 दिन के लिए कोड देती है 14 दिन के बाद 12 अरोपी को पेश करके उसे बढ़वाना पड़ता है तो आज एक तारीक है 15 तारीक तक 15 अप्रेल तक के लिए उन्हें जुडिशल कस्टिडी में भीजा गया है 15 अप्रेल को उनको दोबारा से जब उनका जुडिशल कस्टिडी खतम हो जाएगा फिर यहां दोबारा लाना पड़ेगा लेकिन इस बीच उन्हें जुडिशल कस्टिडी में रहना पड़ेगा इस बीच उनके वकीलों की तरफ से जबानत के लिए जब बात पूरी करिएगा क्योंकि जुडिशल कस्टिडी 14 दिनों के लिए होती है और आज एक तारीक हो और ऐसे में 15 अप्रैल तक के लिए जुडिशल कस्टिडी में अरविंद केजरिवाल को भेजा गया है इस वक की ब्रेकिंग यूज आपको बताएं 15 अप्रैल तक क्योंत कि लिए तक उुडिशल कि अप्रैल कि अप्रैल तक के लिए खरणी जुडिशल कि अप्रैल को भेजाएं झाल झाल